अब हम इस Tutorial 10 को कंटिन्यू रखते हैं। अभी हमने तीन प्रॉब्लम्स पर चर्चा की है और चौथी और पांचवी प्रॉब्लम के साथ आगे बढ़ेंगे। मूल रूप से चौथी प्रॉब्लम बहुत सरल है, मैं आपको हिंट्स, संकेत दे सकता हूं और आप इस पर काम कर सकते हैं। प्रॉब्लम पाँच थोड़ी लेंदी, लंबी है और इसके लिए बहुत सारे हिंट्स, संकेतों की आवश्यकता है, इसलिए मैं आपको चरणों में संकेत दे रही हूँ। और इसके अतिरिक्त मैं हर टाइम कहता हूँ कि आपको प्रॉब्लम्स में उन प्रॉब्लम्स की प्रैक्टिस करना चाहिए जो हम चुनते हैं, जो सिर्फ पाँच छह प्रॉब्लम्स या शायद कम प्रॉब्लम्स को, इसलिए वे प्रॉब्लम्स आपको केवल आपके द्वारा देखे गए लेक्चर्स के हिस्से की अंतर्दृष्टि या फ्लेवर देगी। इसलिए जब आप इसका संख्यात्मक भाग करना चाहते हैं या जब आप वास्तव में प्रॉब्लम को सॉल्व करना चाहते हैं तो आप थ्योरी को बेहतर तरीके से समझें। तो सभी Tutorial में हमेशा यह एक पंच लाइन या एक कथन रहा है कि आपको प्रॉब्लम्स का प्रयास करना चाहिए और कई बार किसी निश्चित कारण से आप प्रॉब्लम्स को हल नहीं कर पाते हैं, लेकिन आप हिंट्स के साथ वापस बैठ सकते हैं और प्रॉब्लम्स को सुलझाएं ताकि कम समय और कम प्रयास लगे। इसलिए खास तौर से हमारे पास ये Tutorial है, हम इसे आप सभी के लिए सरल और अधिक उपयोगी बनाने का प्रयास कर रहे हैं। तो इस नोट के साथ हम Tutorial के शेष भाग से शुरू करते हैं। तो चौथी प्रॉब्लम में आपके पास जो प्रश्न है, प्रश्न में आपके पास चौथी प्रॉब्लम है, उसमें सामान्य रूप से आपको एक वेव फंक्शन दिया जाता है। आपने प्रॉब्लम में वेव फंक्शंस को देखा है। आपने इस प्रॉब्लम में देखा है कि आपके पास मास m का एक गैर सापेक्ष पार्टिकल है जो तीन आयामों में सेंट्रल पोटेंशियल में गतिशील है। तो मुझे पहले यह सेंट्रल पोटेंशियल पर प्रॉब्लम लगती है और इन्फिनिटी पर पोटेंशियल गायब हो जाता है। इसलिए इस प्रॉब्लम में सेंट्रल पोटेंशियल प्रॉब्लम में आपके पास वेव फंक्शन है या आइगन स्टेट आपको R E raised to exponential of R and cos theta के टर्म्स में दी गई है, जहां c और एक कांस्टेंट है और आपको स्टेट की स्टेट एनर्जी और r के पोटेंशियल v के एंगुलर मोमेंटम का निर्धारण करना होगा। इसलिए इस प्रॉब्लम को तीन भागों में बांटा गया है। चूंकि आपको दिया गया wave function psi of r है।
ठीक है, साई ऑफ आर आपको दिया जाता है और यह वेव फंक्शन कॉस थीटा के समानुपाती होता है। ठीक है, और यहाँ से आप यह अनुमान लगा सकते हैं कि L एक है। ठीक है, तो L into L plus एक दो हो जाएगा। तो यह यहाँ आइगन वैल्यू है या आइगन वैल्यू L square के अनुरूप है, लगभग इस रूप की होगी। ठीक है, और हैमिल्टनियन आप स्फेरिकल पोलर कोऑर्डिनेट में हैमिल्टनियन ऑपरेटर लिखकर शुरू कर सकते हैं। तो मैं हैमिल्टनियन ऑपरेटर को स्फेरिकल पोलर कोऑर्डिनेट में कैसे लिखूंगी? H बराबर minus h cross square upon दो एम है। तो मेरे पास एक हैमिल्टन होगा जो आर थीटा और फाई का फंक्शन होगा। तो हम यहाँ क्या करते हैं कि आप देख सकते हैं कि वेव फंक्शन फॉर्म का है, इसलिए आपका wave function psi C r raised to root three e raised to minus a r और कॉस थीटा है। और मैं इसे फिर से ऐसे लिखती हूँ कि k r raised to root three e raised to minus a r, ठीक है, जहाँ के c टाइम्स कॉस थीटा है। हम थीटा और फाई भाग को ऑपरेट नहीं करने जा रहे हैं, केवल रेडियल भाग ही वह है जिसे हमें ऑपरेट करने की आवश्यकता होगी। इसलिए यहाँ आप देख सकते हैं कि हैमिल्टनियन को d by d r r square d by d r okay plus n square theta phi के रूप में लिखा गया है। ठीक है, हमने थीटा और पाँच को इस दो m r square plus v of r में जोड़ दिया है। तो यह काइनेटिक टर्म है और यह एक पोटेंशियल टर्म है। ठीक है, तो इससे आप अंदाजा लगा सकते हैं कि आपको क्या करना है। इसलिए पहले eigen value equation H psi E psi को याद करें, ठीक है, और जब आप वेव फंक्शन को ऑपरेट करते हैं जो आपको हैमिल्टनियन पर दिया जाता है, तो आपको जो करना है वह एकमात्र हिस्सा है जो प्रभावित होगा या बदल जाएगा, वह रेडियल हिस्सा होगा। तो यहाँ आप रेडियल।
कंपोनेंट के लिए सब्स्टिट्यूट करेंगे और आर के सापेक्ष इसे डिफरेंशिएट करेंगे। तो यहाँ आपने मुझे साई ऑफ आर को फिर से लिखने दिया है, ठीक है, जो सी के बराबर है। अब मैं k e raise to minus R A और r raised to root three note करती हूँ, मेरे पास यही है, ठीक है। और यहाँ वापस आकर आप देख सकते हैं कि जब मैं एच साई ऑपरेट करती हूँ तो मुझे क्या मिलता है। मेरा मतलब है कि पहले इस भाग के बारे में चिंता करें, ठीक है। तो मैं इसे स्टेप्स या पॉइंट्स के टर्म्स में लिखती हूँ। तो पॉइंट नंबर एक, आप क्या करेंगे? आप वन बटा आर स्क्वायर डी बटा D R R square D psi बटा डी आर का मूल्यांकन करेंगे, ठीक है। इसे मैं साई प्राइम के रूप में लिखूंगी और जब मैं इसे डिफरेंशिएट करती हूँ तो मुझे जो मिलता है वह है दो बटा R psi prime plus psi double prime, इसलिए यह पॉइंट एक है। तो इस डिफरेंशिएशन इसके लिए आपको डिफरेंशिएट करने की आवश्यकता है, इसलिए पॉइंट दो की गणना साई प्राइम होगी और साई डबल प्राइम के लिए आपके पास आर के फंक्शन के रूप में साई है और आप इन दो मात्राओं का मूल्यांकन करेंगे और फिर इन मात्राओं को इस पॉइंट एक में सब्स्टिट्यूट करें और फिर ऐसा करने के बाद आप वापस जाएं और इसे हैमिल्टनियन में सब्स्टिट्यूट करें। तो पॉइंट तीन वह होगा जो मैं यहाँ करूंगी, जो आधा एच क्रॉस स्क्वायर अपॉन दो एम होगा, जिस भाग की आप गणना करेंगे, ठीक है। और काइनेटिक टर्म का वह भाग याद रखें जो h cross square upon two m एक by r square d by d r होगा, ठीक है। और आर स्क्वायर डी बटा डी साई बटा डी आर वह भाग आप अपने एल स्क्वायर का मूल्यांकन करेंगे, जैसा कि मैंने आपको पहले बताया था कि एल स्क्वायर दो एच क्रॉस स्क्वायर है। तो यह टर्म दो एच क्रॉस स्क्वायर अपॉन दो एम आर स्क्वायर बन जाएगी। आप इसे पॉइंट एक और दो।
का उपयोग करके सब्स्टिट्यूट करेंगे और यह यहाँ है, ठीक है। और फिर आप इसे शून्य के बराबर करते हैं, तब आपके पास एक वी साई टर्म होगा, वी ऑफ आर टर्म, ठीक है। तो इसमें आपको जो मिलेगा वो वास्तव में ई साई होगा, शून्य नहीं, क्योंकि हम एच साई बराबर ई साई कर रहे हैं, सही, ठीक है। इसलिए हमें इस ई टर्म का मूल्यांकन करना होगा, ठीक है। यह सब करने के बाद और प्रश्न में आपको दिया गया है कि आर का यह पोटेंशियल वी सेंट्रल पोटेंशियल है और आप इसके बारे में क्या जानते हैं? हम जानते हैं कि जैसे ही आर इन्फिनिटी में जाता है आर का वी शून्य हो जाएगा। इसलिए इन सब्स्टिट्यूशंस को करने के बाद एक, दो और तीन से हम यह अनुमान लगाते हैं कि E minus H cross square A square पर आता है, ठीक है। तो बस इसे सत्यापित करें और जांचें कि क्या आपको समान परिणाम मिलता है। इसलिए यह प्रॉब्लम चार का भाग भी था और प्रॉब्लम के अंतिम भाग में आपको आर का पोटेंशियल we ज्ञात करने के लिए कहा जाता है। इसके लिए आपको हिंट की भी आवश्यकता नहीं है। इसके लिए आप पोटेंशियल टर्म को कम करने का प्रयास करेंगे और फिर आर के टर्म्स में ए का वैल्यू प्राप्त करके पोटेंशियल की गणना करेंगे। इसलिए मुझे लगता है कि आपको ए की वैल्यू कुछ एक बाई are के बराबर या इसी तरह मिलेगी और फिर उस सब्स्टिट्यूशन को करने के बाद आपको आवश्यक टर्म के रूप में आर का पोटेंशियल भी मिलता है जिसे पूछा गया है, ठीक है। तो यह मूल्यांकन करने का बहुत आसान तरीका होगा। इसलिए C part V of R को आप कम से कम करेंगे और फिर आर के टर्म्स में ये का वैल्यू प्राप्त करेंगे और इससे आपको वी ऑफ आर मिलेगा, ठीक है। तो प्रॉब्लम्स को हल किस तरह से करना है इसकी विस्तृत तस्वीर यही होगी। और अब हम ट्यूटोरियल के तीसरे के बजाय अंतिम भाग पर जाते हैं जो कि पांचवी प्रॉब्लम है और यह प्रॉब्लम थोड़ी लंबी है लेकिन यह आपको।
दो पार्टिकल सिस्टम को समझने में मदद करेगी और इसमें दो पार्टिकल सिस्टम हैं, एक पार्टिकल एक इलेक्ट्रॉन और एक पॉजिट्रॉन है। तो एक इलेक्ट्रॉन और एक पॉजिट्रॉन सिस्टम पर विचार करें और दो सिस्टम के स्पिन का इंटरैक्शन एक संबंध या हैमिल्टनियन द्वारा व्यक्त किया जाता है जिसमें हैमिल्टनियन इलेक्ट्रॉन के स्पिन और युग्मित प्रोटॉन के स्पिन के समानुपाती होता है। अतः Se इलेक्ट्रॉन का स्पिन है, Sp प्रोटॉन का स्पिन है और जब आप युगल स्थिति पर विचार करते हैं तो कुल स्पिन को Se प्लस Sp के रूप में जोड़ा जाता है और इस प्रॉब्लम में आपसे तीन भाग पूछे जाते हैं। भाग ए में पहले भाग में मूल रूप से दो भाग होते हैं, इसलिए S स्क्वायर और एस जेड के आइगन वैल्यूज और आइगन स्टेट्स का पता लगाना एक भाग है और इसका अगला भाग आइगन वेक्टर्स होगा जब उन्हें इलेक्ट्रॉन और पॉजिट्रॉन के जेड घटक के टर्म्स में व्यक्त किया जाएगा। और तीसरे भाग में आपको भाग भी होगा और आपको इस सिस्टम में या भाग ए में निर्धारित स्टेट्स की इंटरैक्शन एनर्जीज को निर्धारित करना होगा। इसलिए इससे पहले कि हम प्रॉब्लम्स को शुरू करें, मोटे तौर पर आप पहले से ही इस बारे में सोच रहे होंगे कि एंगुलर मोमेंटम का जोड़ कैसे होता है। यह एक साधारण जोड़ नहीं है। यह तब होगा जब आप इलेक्ट्रॉन और पॉजिट्रॉन के स्पिन को जोड़ते हैं। हम टेंसोरियल जोड़ का उपयोग करते हैं जिसे हम इस ट्यूटोरियल में देखेंगे और मैं फिर से उन बिंदुओं को नोट कर दूंगी जिनमें आप परिणाम प्राप्त करने के लिए चरणों से गुजरेंगे। ठीक है, तो चलिए लिखते हैं जिससे हम पहले से ही जान सकें कि प्लस और माइनस ठीक ऊपर और नीचे की स्टेट स्थिति का प्रतिनिधित्व करता है। ठीक है, इसलिए कुछ जगहों पर आपको शून्य और एक कुछ जगह प्लस और माइनस प्लस आधा माइनस आधा मिलेगा। इसलिए ये नोटेशन किताबों से किताबों और व्यक्ति से व्यक्ति में अलग-अलग होते हैं, लेकिन इसका अर्थ समान रहता है, यानी प्लस स्टेट या केट प्लस अप स्टेट है जो एस जेड पर ऑपरेटेड होने पर आइगन वैल्यू देगा। यह आपको आइगन वैल्यू आधा एच क्रॉस देगा और माइनस स्टेट आपको आइगन वैल्यू माइनस आधा एच क्रॉस देगी। तो प्लस आधा एच क्रॉस बाई दो, आधा एच क्रॉस बाई दो और माइनस आधा एच क्रॉस बाई दो। ठीक है, तो बस।
ध्यान दीजिए कि मैंने जो कुछ भी कहा अभी, ठीक है, मैं इसे पॉइंट नंबर एक कहती हूँ और आप सभी इसके बारे में अच्छी तरह जानते हैं, लेकिन इसे सिर्फ कागज पर लिखना है। तो एस ई यह दर्शाता है कि हम इलेक्ट्रॉन के स्पिन की बात कर रहे हैं और जब मैं सबस्क्रिप्ट एस पी लिखती हूँ तो यह प्रोटॉन पॉजिट्रॉन का स्पिन होता है, ठीक है। तो E Z S E Z spin के जेड घटक जेड कंपोनेंट में इलेक्ट्रॉन का स्पिन होगा और S E Z minus minus H cross बटा दो माइनस देगा, ठीक है। और याद रखें एस ई जेड को पॉलीमैट्रिक्स के रूप में लिखा जा सकता है जो एक शून्य शून्य माइनस एक है, ठीक है। तो आधार में या मुझे इसे एस ई जेड के आधार में एस ई एक्स और एस ई वाई के रूप में लिखने दें और याद रखेंगे कि हम ऐसा कर सकते हैं। हम इसे ऐसे लिख सकते हैं जैसे मुझे हाईलाइट किए गए तरीके से लिखने दें। एस ई एक्स को एस ई प्लस के रूप में लिखा जा सकता है। फिर से आप देख सकते हैं कि मैं लैडर ऑपरेटर नोटेशन पर वापस आ गई हूं जो काम करने का सबसे सुविधाजनक तरीका है। तो यह है एस ई एक्स को लैडर ऑपरेटर प्लस और माइनस के टर्म्स में लिखा जा सकता है। इसलिए जब आप एस जेड के आइगनकेट पर एक्स कंपोनेंट को ऑपरेट करते हैं, इसलिए यदि आप प्लस कंपोनेंट को ऑपरेटिंग कर रहे हैं तो आपको एच क्रॉस बटा दो मिलेगा और आपके पास साइन में एक फ्लिप होगा, ठीक है। इसी तरह यदि आप डाउन स्टेट पर ऑपरेट करते हैं तो यह माइनस एच क्रॉस स्क्वायर बटा दो प्रोजेक्ट करेगा और स्टेट को फ्लिप कर देगा, ठीक है। इसलिए इसे तीसरे पॉइंट के साथ जारी रखते हुए मैं यहाँ जोड़ दूंगी। अब एस वी।
S V plus minus S की माइनस पर वापस आऊंगी और यहाँ मेरे पास दो वाई का एक फैक्टर होगा। ठीक है, फिर से मुझे यह कहने की आवश्यकता नहीं है, लेकिन आप इसे उसी तरह याद करते हैं कि एस डी एक्स उसी तरीके में है जैसा हमने एस ई जेड के लिए किया था, जो कि जेड कंपोनेंट है। इसी तरह आपके पास एक्स कंपोनेंट के लिए होगा। ठीक है, तो यह जेड कंपोनेंट था, मुझे इसे सही करने दें। यह सिग्मा जेड है, यह सिग्मा एक्स है, सिग्मा एक्स शून्य एक एक शून्य होगा। ठीक है, और यहाँ फिर से जब वाई वा कंपोनेंट प्लस या माइनस कंपोनेंट पर ऑपरेटेड होता है तो एच क्रॉस बटा टू भी प्रोजेक्ट होगा, लेकिन इमेजिनरी भाग यहाँ होगा। तो ये पॉइंट्स ठीक है, यह बेसिक असम्पशंस मूल धारणाओं को स्थापित करेंगे। ठीक है, तो हमें यहाँ क्या करना है? मुझे लिखना है कि S E Y H cross square बटा दो सिग्मा वाई है, जो मैंने पहले नहीं लिखा था। कोई भी इसी तरह से S P X S P Y के लिए लिख सकता है, जो कि पॉजिट्रोनियम पॉजिट्रॉन है। आप एक्स वाई और जेड कंपोनेंट को लिख सकते हैं। ठीक है, इसी प्रकार आप एक्स वाई और जेड कंपोनेंट को प्रदर्शित कर सकते हैं। अब इलेक्ट्रॉन पॉजिट्रॉन सिस्टम का अध्ययन करने के लिए हम एस वी जेड और एस पी जेड के टेंसर या टेंसरल प्रोडक्ट आधार का उपयोग करते हैं, जो कि जेड कंपोनेंट और प्रोटॉन पॉजिट्रॉन स्पिन के जेड कंपोनेंट के साथ इलेक्ट्रॉन स्पिन के आधार का टेंसरल प्रोडक्ट है।
तो यह होगा कि अगर मैं इलेक्ट्रॉन को प्लस स्टेट अप स्टेट के रूप में लेती हूँ और इसलिए plus minus state plus minus state plus minus state होगा। इसलिए यहाँ दो spin state plus minus plus minus है जो अप डाउन अप डाउन ऊपर नीचे है। तो इससे आप चार कॉम्बिनेशन बना सकते हैं जो plus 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 minus minus plus और माइनस माइनस है। आप ये चार कॉम्बिनेशन बना सकते हैं। तो ये आइगन वेक्टर या आइगन केट्स होंगे। अब अगला कदम यह होगा कि आप गणना करें एस वी क्या है, ठीक। तो यहाँ एस वी तीन वी या टेंसरल प्रोडक्ट होगा, जिसे सिग्मा एक्स ओके के रूप में लिखा जाता है, ठीक है। आई आइडेंटिटी ऑपरेटर या आइडेंटिटी मैट्रिक्स सिग्मा एक्स है। हम X component I plus sigma Y J plus sigma Z के कैप के लिए पॉली मैट्रिक्स जानते हैं। तो यह इलेक्ट्रॉन के स्पिन के लिए सिग्मा के लिए था। इसी तरह पॉजिट्रॉन के लिए मेरे पास स्पिन स्टेट प्राप्त हो सकती है। इसलिए यहाँ आप देख सकते हैं कि सिग्मा एक्स एक जेड दिशा के साथ इलेक्ट्रॉन स्पिन स्टेट से समान है और दूसरा कंपोनेंट अप्रभावित है। तो पॉजिट्रॉन के लिए आपके पास एक दूसरा component sigma X I cap plus one sigma Y J cap plus one sigma Z K cap होगा। ठीक है, अब आप इसमें क्या करते हैं? आप गणना करते हैं, क्योंकि अब आप जानते हैं कि एस ई और एस पी क्या है आपका हैमिल्टन जो आपको दिया गया है। अब आप इस प्रकार लिख सकते हैं, हैमिल्टनियन दो D S E dot S P है। अब जब आप इस डॉट प्रोडक्ट को करते हैं तो आप प्राप्त करेंगे कि आप इस मल्टीप्लिकेशन को टेंसोरियल मल्टीप्लिकेशन के लिए।
करेंगे। यह आपको जो देगा वो यहाँ उपयोग होगा। तो यह दो होगा और यह आधा होगा, इसलिए यह हट जाएगा। मेरे पास बस h cross A होगा, यह h cross A होगा, ठीक है। और इस टर्म्स I को समेशन के रूप में लिख सकते हैं, I बराबर एक दो तीन sigma I cross sigma I है। जब I यह मल्टीप्लिकेशन करता है तो I के पास h cross square होगा जो यहाँ एक बटा चार है और यह दो है, ठीक है। अब यह सही है। तो सिग्मा एक सिग्मा एक के साथ क्रॉस हो गया जो कि sigma x sigma x sigma y sigma y sigma z sigma z है। तो आई एक दो तीन से जा रहा है, इसका मतलब है कि I value x Y और जेड का मान ले रहे हैं जो आपको याद रखना चाहिए। तो इसमें आपको मूल्यांकन के लिए एक और हिंट की आवश्यकता होगी। यदि आप जानते हैं तो इस भाग को छोड़ दें, लेकिन यदि आप भूल गए हैं तो यह सिर्फ स्मरण करने के लिए है। इसलिए यदि x यह मैट्रिक्स है और आप x on y x and y के टेंसोरियल प्रोडक्ट की गणना करना चाहते हैं तो आपको 0 डॉट y एक dot y dot y dot y लिखना होगा। तो जहां एक आपकी आइडेंटिटी होगी तो यह 0 0 y y होगा। तो इस हिंट का उपयोग करके आप वह मल्टीप्लिकेशन कर सकते हैं। इसलिए एस वी और एस पी का मूल्यांकन है जो आपने किया है। अगले चरण में जो कि छठा पॉइंट है, आपको S का मूल्यांकन करना होगा। लेकिन S क्या है? S electron और पॉजिट्रॉन सिस्टम का कुल स्पिन है इस प्रकार S S E plus S P है। इसलिए एक बार जब आप इसे जान लेते हैं तो आप इसका मूल्यांकन कर सकते हैं कि आपको इन दो क्वांटिटीज का योग करना है जिनका हमने अभी मूल्यांकन किया है, और फिर आप एस स्क्वायर की वैल्यू की गणना भी कर सकते हैं। ठीक है, आपको बस इस एस डॉट एस बिंदु को स्क्वायर करना है। तो इस पॉइंट पर आप इसका मूल्यांकन करने में सक्षम होंगे। यह बिल्कुल भी कठिन नहीं है, बहुत आसान है। तो एक बार जब आप जानते हैं और आप जानते हैं कि एस जेड क्या है तो आप पहले से ही जानते हैं कि एस जेड क्या है। ठीक है, आइगन वेक्टर्स के टर्म्स में आपको आइगन वैल्यूज और आइगन वेक्टर्स का मूल्यांकन करना होगा। इसलिए आई आपको यहाँ एस स्क्वायर दो एच क्रॉस स्क्वायर।
दो एच क्रॉस स्क्वायर, दो H cross square and zero की आइगन वैल्यू देगा, इसलिए यह ट्रिपल डिजेनरेट है। और एस जेड की eigen value H cross zero zero H cross minus H cross है, क्योंकि आप देखेंगे कि एस जेड एक डायगोनल मैट्रिक्स आई है जो एक जीरो जीरो के साथ है, जो एक जीरो जीरो और माइनस एक के डायगोनल एलिमेंट्स हैं। तो आप उस भाग का भी मूल्यांकन करने का प्रयास कर सकते हैं। और अंतिम भाग, जो भाग बी अंतिम भाग है, वह बी भाग है जिसका आपको मूल्यांकन करना है। और उससे पहले आई बस आपको एस स्क्वायर और एस जेड के आइगन वेक्टर्स का हिंट देगा। तो एस स्क्वायर और एस जेड के आइगन वेक्टर्स आधे नॉर्मलाइजेशन फैक्टर के साथ प्लस प्लस माइनस माइनस और प्लस माइनस प्लस होंगे और प्लस माइनस माइनस प्लस होंगे, जिसका नॉर्मलाइजेशन फैक्टर रूट टू का होगा, आधे का नहीं। तो आप वास्तव में इन्हें अप डाउन स्टेट के टर्म्स में लिख सकते हैं। एक एक के रूप में आप इन्हें एक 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 माइनस एक एक जीरो और जीरो जीरो कहते हैं। इसे लिखने का एक और तरीका है। और फिर हम अंत में बी भाग पर जाते हैं। ठीक है, बी भाग में आपको इंटरैक्शन एनर्जी की गणना करने के लिए कहा जाता है। इंटरैक्शन एनर्जी को विभिन्न आइगन वेक्टर्स के लिए हैमिल्टनियन की एवरेज वैल्यू और हैमिल्टन की एवरेज वैल्यू का एवरेज लेकर आप कैसे प्राप्त करेंगे। तो आप उदाहरण के लिए शुरू कर सकते हैं। मैं आपको एक टर्म दे सकती हूँ और फिर आप बाकी कार्य करने का आनंद ले सकते हैं। आप कोशिश कर सकते हैं और इसे प्राप्त कर सकते हैं। ठीक है, या तो प्लस प्लस नोटेशन के टर्म्स में या इन नोटेशन के टर्म्स में आप गणना कर सकते हैं। यह आपको एक कंपोनेंट देगा। इसी तरह आप।
अन्य कंपोनेंट्स की गणना कर सकते हैं और जांच सकते हैं कि क्या आपको एच क्रॉस स्क्वायर बटा दो के रूप में इंटरैक्शन एनर्जी मिलती है। यह सिर्फ निरीक्षण द्वारा है, मैं इसे लिख सकती हूँ, लेकिन आपको यह जांचना होगा कि क्या आपको वही परिणाम मिलता है। इसलिए इन मैट्रिसेस या आइगन वेक्टर्स के तहत हैमिल्टनियन की एवरेज वैल्यू लेकर हमें इंटरैक्शन एनर्जी प्राप्त हुई और जब आप एवरेज करते हैं तो आपको इंटरैक्शन एनर्जी प्राप्त होगी। तो आप प्लस प्लस या एक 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 जीरो एक माइनस एक और जीरो जीरो लेंगे, जैसा कि केट्स अंतिम केट्स को आरंभ करते हैं। इसलिए हम यहाँ समाप्त करते हैं और यह विशेष रूप से इस ट्यूटोरियल का दसवां भाग एक और भाग दो है, यानी कि ट्यूटोरियल दस के इन दो सत्रों में आपको प्रॉब्लम्स पर अपने हाथों को आजमाने की और कार्य करने की आवश्यकता है। इसलिए इस स्केची तरीके को हमने बनाया है क्योंकि यह आपको उत्तर देगा, क्योंकि आपके पास उत्तर नहीं है, आपको बस बीच-बीच में कार्य करना है और कुछ परिणामों को वेरीफाई करना है और कुछ उत्तर मैंने यहाँ प्रदर्शित किए हैं, लेकिन कुछ आपको स्वयं कार्य करके हल करने होंगे।